हेलो फ्रेंज वेलकम तो माई यूटेब चैनल और लाइन फॉर्म भरे पे दोस्तों आपको बता दे कि जो बिहार जुटीशिल का फॉर्म भराया था जिसका लास्ट डिर्ट था 27 मार्च दोस्तों उसमें आप जो करेक्शन है उसमें करेक्शन के लिए आपको अपडेशन है आप यहां पर आ चुका उसकी ओफिसियल विबसाइट पर आज मैं आपको बताने वाला हूं इस टिप बाई स्टिप आप कैसे करेक्शन कर सकते हैं जो भी गलती हुई है आप करेक्शन कर सकते हैं आसानी से तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लेजिए अब गंटा घंटी सब बजा लिए तो दोस्तों आपको बता दे कि आप अगर मोबाइल से अपलाई कर रहा है तो आपको क्या करना सबसे पहले यहां पर आपको थ्री डॉट में पर दोस्तों यहां पर देख सकते हैं मेरा जो है और लेडिज ए असकते हैं तो सबसे पहले दोस्तो आप यहां पे जो है ओफिसिल विपसाइग पर आ चुके है अब आपको नीचे हुआ होगा आप वहां से सर्च कर सकते हैं आप अगर यहां पर सर्च करेंगे भी हाज इसल तब भी आ जाएगा आप वहां से यहां पर आपसन आपको मिल जाएगा अपको क्या करना है दोस्तों यहां करेंगे आप यहां पी जो आफिसेल वेपसाइट के डैस्क्राइब करना है कि अप्डेशन यहां पे एक आपको इंस्टेक्शन दिख रहा होगा यूँओं फिल्ड आप्लिकेशन फॉर्म पॉर्पी यूँ डाउलोड इवर फिल नापको अप्टेट करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा यहां पीक ऑप्सन मिल रहागा अप्डेटा और इंफॉर्मेशन डाटा दिन क्लिक विफोर तीन मार्च पता दे दोस्तों यह जो आपका जो अठाइस मार्च से तीन अप्राइल के बीच में आपका जो करेक्शन होना है वो चलेगा उसके बाद आप जो है करेक्शन नहीं कर पाएंगे अब आपको क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है उसके बाद देख सकते हैं कि यहां पर मेरा सारा डीटेल्स खुल करने के बाद हम लोग अगर सारा डीटेल इंथायंगे अपने आप आपका सारा डीटेल्स रहता है जैसे यह horror का और जो लॉकालिज का तो दोस्तों बता दे आपको यहां पे आप अगर सबसे बड़ी गलती में ने यहां पर यह कर दिया है कि यहां पर सत्र जो है सिर्फ एक ही सत्र लिखा है जबकि दोस्तों यहां पर आपको सत्र कैसे लिखना है जैसे 2015 से 17 है तो आपको यहाँ पर 2017 यहाँ पर इंटर कर देना है किस वाले सेक्शन में यह सत्र वाले में आपको यहाँ पर सत्र वाले सेक्शन में इंटर कर देना है यह आपको साही कर लिना है अब दूसरा चीज दोस्तों यहाँ पर आते हैं यहाँ पर आपको लिखा गया है बार का काउंसिल जो आपका जैसे उत्तर प्रदे से डाल दिया है विहार से जब कि यहां पर यह ऐसा डालना बिल्कुल था ही नहीं वह गलत है आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा तो इसके लिए आपको क्या करना है आप जिस कॉलेज से पढ़े हैं वहां पर जाएंगे बोलें इससान जो आपको को और ऐसे में लिख देना है जो आपका college है वो issue by में लिख देना है आपका certificate number दिये यहाँ पर लिख देना है और date of issue आपका certificate college ने बनाया वो किस date को जो है issue किया है यह आपको यहाँ पर enter कर दिने हैं उसके बाद दोस्वाब आप नीचे जो है यहाँ पर आ सकते हैं सारा details चेक कर सकते हैं यहाँ कुछ ग अच्छी तरह यहाँ पर प्रीविव पर क्लिक कर देंगे दोस्तों जैसी यहाँ प्रीविव चेक करने के उसके बाद एक option आपको यहाँ पर मिल जाता है क्लिक करते हैं तो सींप्ल यहां पर आपको इस बटन पर आपको यहाँ कर देना है यहां कर दोस्तों यहां क्लिक करना है। फिर यहां पर यूजर डालके फिर लॉग IT करने के बाद को फिर से जो है अपना जो फॉर्म है आपका यहां पर डाउनलोड कर लेना है दोस्तों जैसे ही लॉग इन करेंगे उसके बाद आपको यहां पर नीचे क्लिक करना है क्लिक करने बाद दोस्तों एक आपसन मिल जाता है यहां पर डाउनलोड फॉर्म पर आपको क्या करना है यहां पर ड तो दोस्तों आपको step by step समझ में आ गया और नहीं समझ माता है तो कमेंट करके हम से पोच सकते हैं बेज चक तो अगर आप मेरे चनल नए हो तो सब्सक्राइब कर लिजिए वीडियो को लाई जरू कर देंगे दोस्तों मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो अब तब तक के ल कर दोच।